कि एलो शुरेंट वेलकॉम आज मैं आपको पाने वाला हूं लेनियर एक्क्वेशन इन टू वैरियेबल्स यह टॉपिक जो है आपका क्लास 9 और क्लास 10 दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है ठीक है सबसे पहले हमें समन्ना होगा नियर कीञा किया ह containment ने मतलब नियक्ति मतलब दिगरी क Emmy realistically हो शाहिए एक लीनियर एक्वेशन हो गया है यहां पर बेरीयंबल हो गया मेरा वारीयबल हो गया तरफ वो गया और एक उमा दूमा भी मेरे क्यों होते हैं फॉफिशियरण किया है या कॉंस्टेंट क हाथ जी ठेंग मों कॉंस्टेंट lives टीक बिनिये राख बुईवल्स आप पर लिखनेट का थानर का यह ऊज्म एक्स यॉवाइ इन ही फ़ीड़ कर दो शी लेकी नहीं हार दिया मेरा फ़्ट वारीएबस और यह मेरा थेकन X का coefficient A X का coefficient A Y का coefficient D And C constant C constant अजय से इसका example देखे 2X plus 3Y is equal to 5 ऐसे हो सकता है अब हो सकता रेखिए X is equal to 4 विसको ऐसे रिक सब केस वाले को X plus 0Y is equal to 4 ठीक यह हो गया linear equation in 2 variables के बारे में अब इसके बार इसका जानते हैं कि इसका geometrical interpretation क्या आता है linear equation in 2 variable समाई ही क्या represent करते हैं यह जो topic है आज आप लोग को बता रहा है क्लास 9, क्लास 10 दोनों के लिए बहुत important है अब इसका बार आता हमको जुमेंटिकल representation जुमेंटिकल representation जुमेंटिकल representation थे पल्द क्युमेंट सब्सक्राइए एक इसकाSorry question कि आते हाता है इसका मतलब क्या हुए इसका जुमेटिकल इंटिकल ने नु टिदु क्सक्षिकल टेबल थिक्श aż oneail खको टिरो इस अजय को घ्रेटार मैं ऐस जेरो जिरो घरिया नहीं क्या हो जाएगा जीरो प्लस प्लाक्षեरा कोडिनी सीज्ञ वाइ इसफ़वर्ट टुसी अपॉन भी थीच एड़ जब वाइज दीडों ने लिया एक्सिट इपन एड़ा यह क्या बन रहा एक इस्ट्रेट लाइन बन रहा है अब यह जो है एड़ बीजिक नंबर से यह हमारा एक इस्ट्रेट लाइन बनाएगा जैसे क्या है इसका अग्राफ बनेगा इसका क्राफ क्या बनेगा तो यह हमारा क्या बनाएगा देखिए एक लाइन के पॉइंट यह पॉइंट से लाइन पर आएंगे लाइन पर इसनी आएगी दो पॉइंट से इसको रिप्रेंट करेगा अब क्या है इसके बाद क्या आता है शचेट फिवार्ट के लाइन ठीक अब शचेट नाइन है यह अब भी अबडेट नाइन इसके इसको सटिस्फाइब करने वाले इंफाइनाइट पॉइंट सटिस्फाइब करेंगे और वह सारे पॉइंट किस पर आएंगे स्टेट लाइंगे हर लिनेर इक अलग श्टेट लाइन देगा अब देखिए इसके बाद के आउता अगर हम दो स्टेट ले जाएं अब देखिए अगर मैं दो स्टेट दो दो लीनेयर को लेने रहा हूं कि न इसको मैंने बीवन इसको सीओन कर दिया एक्स प्लस बीटू आई इसको सीटू ने अब क्या क्या दो एक कुछने दिया माझ शेब पहला वाला मेरा लाइन अबना रहा है यह मेरा लाइन लाइन की केस में क्या बढ़ा है, लाइन केस में जो लाइन अगर हुआ पहला केस होसकता है, L1, L2, पहला केस पैलल नहें, दूसरा होसकता है, L1, L2, इंटरसेक्टिंग, कि लाइज सी केस्ट मिचा उसकता रहे पारल्लर लाइज सकती रुसा इंटर्सेक्टिंग हो सकता तिसरा को इंसिदेंस उसकती को इंसिदेंस मतलब ओवर्लै इसका मतलब क्या है कि अगर हम दो लाइज ले लेंगे एक लिया होगा तो इसको इंटर्सेक्टिंग बनेंगे इसकेस में नौ सॉलूशन इसमें यूनीक सॉलूशन अगर हमारे पास दो लाइज जाएगा और इसकेस में इंफाइनाइज सॉलूशन अगर इसका आगए प्रकेश्टिंग अबधिक है अब देखेश आपको और समन्में आ गया हो तुम्हाइब आपको और दगादूं कैसे करते हैं फिज़ों और यह सब रिवन करेंगा किसपे डिपन करेंगा लाइन के कॉफिशियंट्स पर डिपन करेंगा कॉफिशियंट अगर हमें सोलेक्षन मिल लाएं तो इस तेंट अगर नहीं मिल ला तो यह इंकंसिस्टेंट क्यों इस तेंट लो सॉलेक्षन अगर सुली यह दोनों हमारे कैसे हो जाएंगे कंसिस्टेंट क्योंकि हमें सॉल्यूशन मिल रहा है अब देखिए कंडिशन आपको बताता हूं क्या होती है कि वह दो में रुपते हैं अगर एक पैरलल लाइन नो सॉलूशन जब दो लाइन से एक कुशन चाहरा अगर ऐसा दिया गया होगा क्या दिया गया होगा क्या दिया गया होगा अगर दिया गया हो कि a1 upon a2 not equal to b1 upon b2 तो लाइन मेरी होंगे intersecting and solution मेरा मिलेगा यू अगर तीनों कोफिशियंस का रेशियो बराबर है तो लाइन मेरी कहते होंगी अब मैं आपको देखिए कंडिशन नोट रहे हैं यह मेरा इसका हो गया फर्स्ट वाले का यह मेरा सेटेंड का हो गया यह मेरा थाल को अब मैं आपको इस पर किदा पर बता देता हूं कि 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 अधिए कि कि देखिए इसका ग्राब से बढ़ा सकता हूं देखिए के वन और यह सार्ण के वन आपान ऐटो एक्वार टो बिवन आपानना दो टो एक्वार इक्वार पी वर टो प्राब इसकी वैंड इसके वैंड है कि फोर अपॉन टू क्या हो जाएगा फोर अपॉन टू तू हो जाएगा तो लाइस कैसे हो गई पैर नल ठीक अब इसका ग्राफ कैसा बनेगा ग्राफ के फूल समझा जेता हूं उकश जाम ए्क्ारएब आर छोर जिरो खोर जिरो जिरो टू गोर अपॉन adesso सूल कि फूल एल्एफ लड़न अब यह दूनों लाइंस देखिए परलेल लाइंस का ठीक है अब देखिए दूसरा बता देता हूं कि आपको आज एक केस देदेता हूं तो इसके बाद आगे बते हैं अगर मैंने इसको ऐसे लिखती है कि अब देखिए एक से लाइन को आपको अब देखिए इस लाइन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं तो जो मतरा से कामन ने लिए तो यह लाइन एक्स प्लस वाइज इपकल टो फोली तो लिखेंगी है मतलगी एक सेमी लाइन यह लाइन का मग्राफ ग्रॉप करूंगा तो कोइंसिदेंस लाइन सी आएंगी एंड इस तरह की लाइन कोइंसिदेंस कोइंसिदेंस मतलब उन फाइलाइट विखेंगे अब इसका ग्राफ बनाओंगा तो मुझे एक्टी लाइन मिलेगी वो यह वाली मिलेगी दोनों लाइन मेरी एक के उपर एग एक उपर एक लाइन इसलिए मैं इसको ख़्ड़ा पर देटा हूं ठीक अब तीसरा है मेरे पास इंटर्सेक्टिंग लाइन इंटर्सेक्टिंग लाइन का देखेंगा आपको बहुत इच्छा एंपर आगा एक स्प्रस वाइ इपर दूटिंग लाइन इसका देखी मज़ आपको पर देखेंगा पहले वाले को तो मुझे पता है यह वाँ दूसरे वाले का X0 Y0 X2 X0 X0 Y-2 ठीक है? तो यह लाइन यहांपर जाएगी यह देखिए यह इंटर्सेप्टिंग पॉइंट हो गया क्या हो गया इंटर्सेप्टिंग जो आइए यानि यह इसे मेरा सॉलूशन पॉइंट हो जाएगा आइए इक ह्यां लाइं पॉइंट करें दीगी मुझे अधिए अधिए। हम दिखिए अधिव टीच्वाइट कर दूंद तो इस इस ध्युक्त अधिवर टी एक्स थ्री में गया X किसमें विक्सी रग भी है X plus Y is equal to 4 है 3 plus Y is equal to 4 है यानि कि Y is equal to 1 यह solution को उसको क्या मिल लिया X 3 and Y 1 अब देखिए ये value दोनों को है साइट है C 1, C 1 2, C plus 1 3 अब इसका ratio देखिए A1 upon A2 is equal to 1 आ रहा है B1 upon B2 is equal to minus 1 आ रहा है अब पुझे यह देखिए यहीं पर बराबर नहीं आ रहा है क्या रहा है ratio A1 upon A2 not equal to B1 upon B2 तो lines intersecting हो जाएंगी जोनी X solution और solution आपको निकालने का तरीका आप मैं आपको next lecture में बतामगा आज मैंने उसका basic concept बता दिया है जोसका basic concept गाएंगी श्याइस थांकी श्याइस